नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लेक्चर नंबर 66, ठीक है ना, छाछठवा, ठीक है, छाछठवा लेक्चर है physics optional upsc cse का। और in this 66 lecture we are going to see from here onwards, ठीक है ना, यहाँ से देखने वाले हैं हम, ठीक है, और यहाँ तक जाने वाले हैं, ये एंड तक, ठीक है ना, यहाँ तक जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये पीडीएफ तो मैंने अपलोड कर दी थी टेलीग्राम पे काफ़ी दिन पहले, पता नहीं कितने लोग उसको फॉलो कर रहे हैं, एक दो लोग तो है जो पता है फॉलो कर रहे हैं, बाकी का नहीं पता, ठीक है। सो देखते हैं। देखिए दोस्तों, एल एक्स, एल वाई और एल वाई, एल जेड जो है हमने निकाला था, इक्वेट कर दिया था कोएफिशिएंट यहाँ से, L X I cap, L Y J cap, L Z K cap, ठीक है ना। और राइट हैंड साइड के जो आई जे के के कोएफिशिएंट थे, ये कल कैसे डिराइव हुआ था वो बताया था मैंने। तो आई जे के के कोएफिशिएंट्स लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में इक्वेट करोगे तो you will get L X equal to this much. अब ये जो क्वांटिटी आई है एल एक्स का वैल्यू, इसको इक्वेशन ए माना है, और ये एल एक्स जो वैल्यू आई है इसमें ये जो टर्म्स आपको नज़र आ रही है, ठीक है ना, पहले तो ये जो इतनी जो टर्म नज़र आ रही है, ठीक है, कौन सी, ये इतनी, ठीक है ना, ये जो नज़र आ रही है, ठीक है ना, उसके बाद में ये नज़र आने के बाद में ये जो नज़र आ रही है, ठीक है ना, अलॉन्ग विथ निगेटिव साइन, ठीक है, और ये अलॉन्ग विथ निगेटिव साइन, मतलब बिना निगेटिव साइन के भी लोगे तो भी चलेगा, लेकिन मैं ले रहा हूँ अलॉन्ग विथ निगेटिव साइन, ठीक है ना। ये ओमेगा जेड अलग है, ठीक है, ओमेगा जेड अलग, ठीक है। तो ये जो इतनी जो टर्म्स है, this term is called as, मैं दूसरे पेन से मार्क करता हूँ, ठीक है, इसको देखो ध्यान से, दिस टर्म, ठीक है, ये जो पिंक में दिख रही है, ठीक है, ये term this is equal to I X X, ठीक है ना। ये जो टर्म दिख रही है, ठीक है, this is equal to I X Y, ठीक है ना। And the third term minus of summation I M I X I Z I, ठीक है ना, that is equal to I X Z, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जब भी ऐसी टर्म आए, ठीक है ना, आर आई में से आर आई में से एक्स आई को उड़ाओगे, आर आई स्क्वायर में से एक्स आई स्क्वायर को उड़ाओगे तो आई एक्स एक्स आएगा, ठीक है ना, ये चीज़ ध्यान रखना है। एक्स और वाई का प्रोडक्ट लोगे तो आई एक्स वाई आएगा, एक्स और जेड का प्रोडक्ट लोगे तो आई एक्स जेड आएगा, ठीक है ना, समझ में आ रही है बात मेरी। Similarly what will this term be equal to, try to answer this, okay, summation I M I, ठीक है ना, R I square minus Y I square, ठीक है ना, what will this be equal to, ठीक है ना, this will be equal to clearly I Y Y, ठीक है ना, ये किसके बराबर होगा भाई, आई वाई वाई के बराबर होगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ का काम पड़ने वाला है हमको आगे चल के, ठीक है।
तो विशेष ध्यान देना इस चीज़ पे, ठीक है। तो ये जो अभी ये इसको विजुअलाइज मत करना, ठीक है ना, विजुअलाइज मत करने लग जाना, there is no need to visualize actually all this things, ठीक है ना। This terms, this things are actually just go, you have to mug up कि ये जो है ये आई एक्स एस के इक्वल होता है, ठीक है ना, ये जो है ये आई एक्स वाई के इक्वल होता है, ठीक है ना, ये जो है ये आई एक्स जेड के इक्वल होता है। जस्ट मग इट अप, ठीक है ना। आप चाहें तो निगेटिव साइन यहाँ इसके साथ ले सकते हैं, आप चाहे तो ये वाला निगेटिव साइन यहाँ इसके साथ ले सकते हैं, नो वरीज, ठीक है ना, वो चलेगा, ठीक है। पर अगर ये निगेटिव साइन इसके साथ लेते हो, ये निगेटिव साइन अगर इसके साथ लेते हो तो यहाँ क्या आएगा, यहाँ माइनस साइन आएगा फिर, ठीक है ना। ये निगेटिव साइन अगर इसके साथ लेते हो तो यहाँ क्या आएगा, यहाँ माइनस साइन आएगा फिर इंस्टेड ऑफ प्लस। समझ में आ रही है ना बात मेरी? तो इन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है। नाउ ये तो हो गया ये चीज़, ठीक है। अब ये आ, एक चीज़ बताओ मुझे, यहाँ आई वाई जेड आए, अगर एक्स वाई की जगह वाई जेड आए तो क्या आएगा, आई वाई जेड आएगा, ठीक है ना। समझ में आ रही बात मेरी? So this is the thing, ठीक है। एक्स जेड आएगा तो आई एक्स जेड आएगा, एक्स वाई आएगा तो आई एक्स आई एक्स वाई आएगा, आई वाई जेड आएगा तो आई वाई जेड आएगा। समझ में आ रही ना बात? और एक चीज़ का विशेष ख्याल रखना है कि ये एक्स वाई जो है ये कम्यूटेटिव प्रोडक्ट है, ठीक है ना। ये एक्स वाई है, ये क्या है, ये ये आयत पार्टिकल का X coordinate, Y coordinate, Z coordinate है ना। तो आयत पार्टिकल का X coordinate, Y coordinate, Z coordinate है, उनका प्रोडक्ट तो ऑब्वियसली कम्यूटेटिव होगा क्योंकि दे आर डिजिट्स, ठीक है ना। तो डिजिट्स का प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है, ठीक है ना। तो ये इसी इसी लॉजिक से अगर प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है तो आई एक्स वाई जो है आई वाई एक्स के इक्वल आएगा, ठीक है ना। आई वाई आई एक्स जेड जो है, आई एक्स जेड जो है वो आई जेड एक्स के इक्वल आएगा, ठीक है ना। उसी तरीके से आई और क्या बचा अपने पास, आई वाई जेड, ठीक है ना, that will be equal to I Z Y, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का भी ख्याल रखना है, ठीक है ना। तो ये तो मैंने लॉजिक समझा दिए, ठीक है। So you will have to just put this logics in this equation number A. तो इन लॉजिक्स को पुट करो यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये मिलेगा एल एक्स के लिए एक्सप्रेशन, ठीक है। एल वाई के लिए सिमिलरली देखो क्या मिलेगा, ठीक है ना। You have got this terms, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे ये जो टर्म है ये किसके इक्वल दिख रही है भाई, यहाँ से ही पता चल रहा है आई एक्स वाई के इक्वल है, ठीक है ना। और ये वाली जो टर्म दिख रही है तुमको ये वाई जेड, ठीक है ना, ये किसके इक्वल है, आई वाई जेड के इक्वल है क्लियरली। समझ में आ रही है ना बात? तो ये ये किसके इक्वल है, आई एक्स वाई के इक्वल है, ठीक है ना। जस्ट मिनट, ये किसके इक्वल है, आई एक्स वाई के इक्वल है। ये किसके इक्वल है, आई वाई जेड के इक्वल है, ठीक है ना। और वो ये वाली टर्म किसके इक्वल है भाई साहब, अगर ये आई एक्स एक्स था या आई एक्स एक्स था तो ये आई वाई वाई हो जाएगा, ठीक है ना। So this is I Y Y, ठीक है ना। तो इन इन सारे टर्म्स को यहाँ पुट करो, ठीक है ना। और यहाँ ध्यान रखना है कि इसके साथ में निगेटिव वाली टर्म भी ले लेना, ठीक है ना, ताकि तुम्हारे फाइनल एक्सप्रेशन में प्लस आए, ठीक है। तो ले लिया तो ये मिला, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात?
Now similarly L Z के लिए ये एक्सप्रेशन आया है, ये टर्म आई एक्स जेड के बराबर है, ये आई वाई जेड के बराबर है, ठीक है ना, ये I Z Z के बराबर है, उसी लॉजिक से जो पहले लगाए थे, ठीक है ना। तो ये मिलेगा एल जेड, ठीक है। नाउ ये I X X, I Y Y, I Z Z, I Z X, I X Y, ये जो इतनी सारी जो टर्म्स आई है ये किसके इक्वल होती है ये हमको देखना है, ये क्या सिग्निफाई करती है ये टर्म्स, ठीक है ना। तो एक कंसेप्ट आता है moments and products of inertia का कंसेप्ट, ठीक है ना। कंसेप्ट क्या है? Moments and products of inertia का कंसेप्ट है, ठीक है ना। तो द नाइन कोएफिशिएंट्स, अब देखो ये जो इक्वेशंस यहाँ पे लिखी गई है ना, एल एक्स की किसके इक्वल आया है भाई साहब तुम्हारा, तुम्हारा जो एल एक्स है किसके इक्वल आया है, यहाँ देख सकते हो, I X X omega X, I X Y omega Y, I X Z omega Z, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं I X X omega X plus क्या आया है, I X Y omega Y, ठीक है ना, I X Y omega Y, ठीक है ना, और प्लस में क्या आया है, I X Z omega Z, ठीक है ना, ठीक है। ये आया है एल एक्स का वैल्यू, एल वाई का वैल्यू भी ये है, एल जेड का वैल्यू भी ये है। अब moments and products of inertia की डेफिनेशन से आप क्लियरली मैट्रिक्स फॉर्म में लिख सकते हो तीन इक्वेशंस को, ठीक है ना। ये तो बचपन में पढ़ा होगा कि जब यहाँ पे एक वेरिएबल कौन से कौन से है, वहाँ वेरिएबल आपके इक्वेशंस में यहाँ एक्स वाई जेड हुआ करते थे यहाँ पे, ठीक है ना। तो वहाँ एक्स वाई जेड की जगह पे तुम लिख दो omega Y, omega X and omega Z लिख दो, ठीक है ना। समझ में आ रही बात मेरी? तो ओमेगा वाई, ओमेगा एक्स और ओमेगा जेड लिख दिया वहाँ पे, ठीक है। फिर ये जो टर्म है, ये, ये जो दिख रही है, ठीक है ना, ये कैसे आई? तो ये वाले टर्म्स को ये अरेंज करो लाइन से, ठीक है ना। ये पहला टर्म, ये दूसरा टर्म, ये तीसरा टर्म, फिर उसके नीचे लिखो पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, ठीक है ना। फिर और उसके नीचे लिखो पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, ठीक है ना। तो ये इस, इस तरीके का स्क्वायर मैट्रिक्स आ जाएगा। समझ में आ रही बात मेरी, ठीक है ना। ये जो है एल एक्स के टर्म्स यहाँ लिखे हैं, ये जो है एल वाई के टर्म्स यहाँ लिखे हैं, और ये जो एल, एल जेड के टर्म्स है वो थर्ड लाइन पे लिखे हैं, ठीक है। समझ में आ रही बात? So these are the things, ठीक है। और ये जो है लेफ्ट हैंड साइड का वैल्यू एल एक्स, एल वाई और एल जेड, ठीक है ना, those are over here, ठीक है ना, यहाँ पे है वो, ठीक है, L X, L Y, L Z. समझ में आ रही बात? Now omega X, omega Y, omega Z as usual equation जो है आपके तीन वेरिएबल में है ना भाई, इक्वेशन तीन वेरिएबल में है, omega X, omega Y, omega Z में इक्वेशन, जैसे आपके एक्स वाई जेड में हुआ करते थे वैसे ही omega X, omega Y, omega Z में आपके इक्वेशन है। समझ में आ रही बात मेरी? तो omega X, omega Y, omega Z को यहाँ लिख दिया, ठीक है।
समझ में आ गई होगी बात होपफुली, ठीक है। तो omega x, omega y, omega z को यहाँ लिख दिया है, ठीक है ना। नाउ अगर इसका प्रोडक्ट लेके देखोगे तो वही इक्वेशन मिलना चाहिए। अगर इस मैट्रिक्स को सॉल्व करते हो तो जो पहले का इक्वेशन है, ठीक है ना, जो पहले जो इक्वेशन था हमारा उसी के इक्वल मिलना चाहिए। तो what will L x be equal to, ठीक है ना, इसका मल्टीप्लिकेशन होगा इसके साथ, ठीक है ना, तो क्या आएगी टर्म, ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना। फिर इसका मल्टीप्लिकेशन होगा इसके साथ, ठीक है ना, नहीं not this, sorry, really very sorry, फिर से सुनो, ठीक है, फिर से सुनो, ठीक है। इसका मल्टीप्लिकेशन होगा इसके साथ, ठीक है ना, तो ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना। फिर इसका मल्टीप्लिकेशन होगा इसके साथ, ठीक है ना, तो ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना। फिर इसका मल्टीप्लिकेशन होगा इसके साथ, ठीक है, तो फिर ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना, तो एल एक्स हो गया, ठीक है ना, ये एल एक्स हो गया, ठीक है। फिर एल वाई निकालना है तो क्या करोगे, इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ, ठीक है ना, तो ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना। इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ तो ये वाली टर्म आएगी। फिर इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ तो ये वाली टर्म आएगी। समझ में आ रही है ना बात मेरी। फिर एल जेड है, एल जेड, ठीक है ना, इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ, ठीक है ना। अब कूड़ा हो रहा है बहुत यहाँ, ठीक है। एल जेड को लिखने के लिए वही करोगे, ठीक है ना, फिर से देखो क्या करोगे, एल जेड लिखना है ना, तो ये इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ तो ये वाली टर्म आएगी, इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ तो ये वाली टर्म आएगी, ठीक है ना। फिर इसका मल्टीप्लिकेशन लोगे इसके साथ तो ये वाली टर्म आएगी। समझ में आ रही है ना बात मेरी। So in this way you do have to cross check कि तुम्हारे जो मैट्रिक्स इक्वेशन लिखे हो वो तुम्हारे ओरिजिनल इक्वेशन आ रहे कि नहीं, बैक कैलकुलेशन से देख लेना है, ठीक है ना। समझ में आ रही होगी बात मेरी, ठीक है। फिर इसको मैं लिख सकता हूँ वेक्टर एल इक्वल टू, अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत गौर फरमाने वाली है दोस्तों, ये जो है ना इनको डायगोनल एलिमेंट्स कहा जाता है, ठीक है। ये जो एलिमेंट्स है इनको डायगोनल एलिमेंट्स कहा जाता है, ठीक है ना। और ये जो है, ये जो एलिमेंट्स दिख रहे हैं these are all off diagonal elements, ठीक है ना, सारे के सारे ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स है, ठीक है। Now is this matrix symmetric, अगर मैं पूछूँ, अगर मैं पूछूँ कि भाई ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक है क्या, ठीक है ना, तो yes it is a symmetric matrix. Why it is a symmetric matrix बताओ मुझे, क्योंकि देखो ना भाई आई वाई एक्स और आई एक्स वाई जो है ये इक्वल है, कैसे इक्वल है, यहाँ पे देखो आई एक्स वाई और वाई आई वाई एक्स इसी के बराबर आएँगे ना, आई एक्स वाई लिखो या आई वाई एक्स लिखो, वाई और एक्स को इंटरचेंज होने वाले हैं और प्रोडक्ट कम्यूटेटिव है, ठीक है ना, प्रोडक्ट कम्यूटेटिव है तो एक्स वाई लिखो या वाई एक्स लिखो, एक ही बात होगी, ठीक है ना। तो इसीलिए ये जो टर्म है आपकी, ठीक है ना, क्या हुआ था यहाँ पे, ठीक है ना, समझ में आ रही बात मेरी? ये ये जो टर्म है आई एक्स वाई और आई वाई एक्स, ठीक है ना, these are equal, ठीक है ना। फिर सिमिलरली आई एक्स जेड और आई जेड एक्स, ठीक है ना, they are equal, ठीक है ना। फिर आई एक्स वाई, क्योंकि प्रोडक्ट कम्यूटेटिव है ना, और उसकी डेफिनेशन में देखो क्या आ रहा है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे आई वाई जेड को, आई एक्स जेड को देख लेते हैं, आई एक्स जेड को देख रहे हो तो आई एक्स जेड जो है ये एक्स और जेड का कॉम्बिनेशन है ना, एक्स मल्टीप्लाइड बाय जेड है। पर मैं अगर आई जेड एक्स लिखूँ तो यहाँ पे जेड पहले आएगा, एक्स बाद में आएगा, तो प्रोडक्ट तो कम्यूटेटिव है तो कोई फर्क तो पड़ नहीं रहा है, ठीक है ना। So this is a symmetric matrix, ठीक है ना। सिमेट्रिक किसके अबाउट है? डायगोनल के अबाउट सिमेट्रिक है मैट्रिक्स, ठीक है ना। जो जैसा डायगोनल, डायगोनल के लेफ्ट में जैसा मिलता है, डायगोनल के इस साइड जैसा मिलता है, वैसे ही डायगोनल के राइट हैंड साइड में मिलता है, ठीक है ना। इसका मतलब ये मैट्रिक्स क्या है? सिमेट्रिक है, ठीक है ना। इसलिए कहा जाता है कि moment of inertia is a symmetric tensor, ठीक है ना। अभी बताऊंगा मैं आगे चल के वो, ठीक है ना, बट इतना जान लो अभी कि जो टेंसर आ रहा है तुम्हारा वो क्या है? सिमेट्रिक आ रहा है, ठीक है ना। तो ये जो है इतना, इतनी क्वांटिटी को क्या बोल सकता हूं मैं? आई, आई टेंसर, ठीक है ना। और ये ओमेगा एक्स ये क्या है? ओमेगा वेक्टर है, ठीक है ना। और ये क्या है? एल वेक्टर है, ठीक है ना। So I can write L vector equal to I, I tensor multiplied by omega vector, ठीक है ना। तो equation 4 implies that when I operates on angular velocity vector omega, angular velocity vector omega पे जब ऑपरेट करता है आपका moment of inertia vector I, ठीक है ना, moment of inertia tensor है वो, वेक्टर नहीं है। तो moment of inertia tensor जब आपका ऑपरेट करता है एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर पे, ठीक है ना, तो moment of inertia tensor I when it operates on angular velocity vector omega, a physically different vector angular momentum L results, ठीक है ना। So I is therefore a physical entity termed as moment of inertia tensor, ठीक है ना। I is therefore a different physical entity, अलग physical entity है, and it is termed as a tensor and it is called as moment of inertia tensor बेटा, ठीक है ना। ध्यान रखना इस बात को, it is called as moment of inertia tensor, ठीक है। Now we will see कि टेंसर बेसिकली होता क्या है। पिछले क्लासेस में बताया है मैंने, लेकिन मैं आपको बता देना चाहूँगा फिर से एक बार, ठीक है ना, कि टेंसर जो आप पढ़ते आए हैं ना बचपन से कि scalar and vector are two kind of quantities, तो स्केलर और वेक्टर के अलावा भी तीसरी प्रकार की क्वांटिटी होती है दोस्तों दुनिया में, that is called as tensor, ठीक है ना। तो पहली प्रकार की क्वांटिटी क्या हो गई? स्केलर हो गई, ठीक है ना। टेंसर का, टेंसर के ही प्रकार है ये सब, ठीक है ना। दूसरी प्रकार की क्वांटिटी क्या हो गई? वेक्टर हो गई। और तीसरे प्रकार की हो गई टेंसर ऑफ हायर ऑर्डर, ठीक है ना। तो जो आपके स्केलर होते हैं वो टेंसर ऑफ ऑर्डर जीरो होते हैं, ठीक है ना। ऑर्डर जीरो के टेंसर यानी कि स्केलर, ठीक है ना।
ऑर्डर वन के टेंसर यानी कि वेक्टर, ठीक है ना। Tensor of order one is vector, ठीक है ना। और tensor of order two onwards, ठीक है ना, दो, दो या दो से ज़्यादा ये दो ही, दो ही रहते हैं usually. Tensor analysis upsc cse के physics optional के सिलेबस के बाहर है। Tensor analysis is not there in our syllabus, ठीक है ना। हमको कुछ लिमिटेड पार्ट पढ़ना है और वही हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो टेंसर जो है, टेंसर इनको तो टेंसर ऑफ जीरो रैंक को तो जीरो रैंक के टेंसर को तो स्केलर बोल देते हैं, ठीक है ना। वन रैंक, वन रैंक के टेंसर को तो वेक्टर बोल देते हैं, ठीक है ना। अब वो जीरो वन के बाद क्या आता है, टू आता है, तो टू, टू रैंक के टेंसर को टेंसर ही बोलते हैं, उसका कोई स्पेशल नेम नहीं है, ठीक है ना। सो, जो आप बचपन में रटते थे ना कि electric current is a tensor, electric current is a tensor, ठीक है, तो वही चीज़ है। पर वहाँ आप बचपन में क्या करते थे, उसको स्केलर ही कंसिडर करके चलते थे और एक सेंटेंस रट लेते थे कि it is actually a tensor करके, ठीक है ना। पर उसको कभी अप्लाई नहीं करते थे, ऐसे ही आंसर टिक करने के लिए एक सेंटेंस रट लेते थे कि electric current is a tensor. Similarly moment of inertia is also a tensor, ठीक है ना। टेंसर है मतलब क्या, it is a tensor of order two, ठीक है ना। रैंक टू, ऑर्डर नहीं बोलना चाहिए, रैंक बोलना चाहिए। टेंसर ऑफ रैंक टू है आपका moment of inertia quantity, ठीक है ना। तो टेंसर ऑफ रैंक टू होने की वजह से it is called as a tensor, ठीक है ना। अगर वो टेंसर ऑफ रैंक वन होता तो it would have been a vector, अगर वो टेंसर ऑफ रैंक जीरो होता तो it would have been a scalar, ठीक है ना। So this is the thing. तो I is the therefore different physical quantity termed as moment of inertia tensor, ठीक है ना। Now moment of inertia, ठीक है। तो डायगोनल एलिमेंट्स देखो, diagonal elements of the matrix, ये जो मैट्रिक्स आई है हमारे पास, ठीक है ना, इसके जो डायगोनल एलिमेंट्स है these are called as moment of inertia, ठीक है ना। ये पूरे के पूरे टर्म को क्या बोल रहे हैं, moment of inertia tensor बोल रहे हैं, ठीक है ना। और, uh, moment of inertia किसको बोल रहे हैं, डायगोनल एलिमेंट्स को, ठीक है ना। अब आपको एक चीज मैंने बताई थी पिछले क्लासेस में कि आपके स्केलर का देयर इज नो कंपोनेंट, ठीक है ना, स्केलर के कोई कंपोनेंट नहीं होते। वेक्टर के थ्री डायमेंशनल स्पेस में तीन कंपोनेंट होते हैं, ठीक है ना। वेक्टर के थ्री डायमेंशनल स्केल, अ, स्पेस में, वेक्टर के थ्री डायमेंशनल स्पेस में कौन से कौन से तीन कंपोनेंट होते हैं, along X direction, along Y direction and along Z direction, ठीक है ना। तो वेक्टर के ऐसे तीन कंपोनेंट होते हैं, along X, along Y, along Z, ठीक है ना। लेकिन आपका जो टेंसर होता है ना, टेंसर ऑफ हायर ऑर्डर, मतलब ये तो टेंसर ऑफ ऑर्डर जीरो है, ये वन है, और tensor of order two onwards, ठीक है ना। तो आपका जो टेंसर होता है उसके नाइन कंपोनेंट होते हैं थ्री डी स्पेस में, ठीक है ना। It has, tensor has nine components in three D space. समझ में आ रही बात मेरी? So these are basically the components, nine components of the moment of inertia tensor, ठीक है ना। अब उनमें से ये नाइन कंपोनेंट जो है moment of inertia tensor के, इन नाइन कंपोनेंट जो है moment of inertia tensor के, उनमें से ये जो डायगोनल एलिमेंट्स नजर आ रहे हैं, ठीक है ना, इनमें से ये जो डायगोनल एलिमेंट जो नजर आ रहे हैं I X X, I Y Y और I Z Z, ठीक है ना, इनको क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है moments of inertia about X axis, Y axis and Z axis respectively, ठीक है ना। ये उसी के इक्वल होते हैं, ठीक है ना। Moment of inertia about X axis बोले तो I X X, moment of inertia about Y axis बोले तो आई वाई वाई, और moment of inertia along Z axis बोले तो I Z Z, ठीक है ना। और वो एक्सिस कैसे X Y Z axis three D plane में म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस होती है, पता ही होगा, ये तो पिछले क्लासेस का डिस्कशन से पता ही होगा यार, ठीक है ना। तो ये हो गया, ठीक है, एक्स वाई जेड के about moment of inertia, ठीक है ना। So, uh, you can clearly see this thing कि ये जो इधर वाले जो टर्म्स है इनका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है ना। ये वाले जो टर्म्स दिख रहे हैं ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स दिख रहे हैं, जो ये है ऑफ डायगोनल एलिमेंट, ठीक है ना, और ये क्या है, दूसरा ऑफ डायगोनल एलिमेंट है, ठीक है ना। तो ये जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, are this off diagonal elements, uh, क्या बोलते हैं वो है क्या, हाँ, मतलब, uh, इनका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है ये अगर हमको जानना है तो इसके लिए तो टेंसर एनालिसिस वगैरह पे जाना पड़ेगा, वो डिफिकल्ट पार्ट है, ठीक है ना। तो इसका ज़्यादा फिजिकल सिग्निफिकेंस के चक्कर में मत जाओ कि जैसे आई एक्स एक्स क्या सिग्निफाई कर रहा है कि moment of inertia about X axis signify कर रहा है, आई वाई वाई क्या सिग्निफाई कर रहा है कि moment of inertia about Y axis signify कर रहा है, I Z Z क्या सिग्निफाई कर रहा है कि moment of inertia about Z axis signify कर रहा है। Then what does this I X Y signify basically, ये, ये क्या सिग्निफाई करता है उसके चक्कर में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आई एक्स वाई इतना ही ध्यान में रखो कि वो कुछ नहीं है, it, it, इस, इतना ध्यान में रखो कि आई एक्स वाई जो है ना, ठीक है, ये आई वाई जेड और आई एक्स जेड, ठीक है ना। देखो आपके तीन प्लेन होते हैं थ्री डी स्पेस में, तीन प्लेन होते हैं, X Y plane, Y Z plane और एक्स जेड प्लेन, ठीक है ना, तीन प्लेन होते हैं। तो आई एक्स वाई जो है, ठीक है ना, आई एक्स वाई का मतलब क्या होगा, ठीक है ना, तो एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स ये तीन प्लेन होते हैं, म्यूचुअली परपेंडिकुलर प्लेन होते हैं थ्री डी स्पेस में। अब उनको मैं ड्रॉ करके नहीं दिखाऊंगा, इतनी आप लोग महारत हासिल कर ही चुके होगे, ठीक है ना। ये जो आपके मोबाइल का प्लेन है, this is X Y plane, इसके परपेंडिकुलर यहाँ से जो ऐसा पास होगा that will be which plane, that will be basically Y Z plane, ठीक है ना। और एक एक्स जेड प्लेन भी होगा, ठीक है ना, वो भी पास करेगा, ठीक है। एक्स जेड प्लेन कैसा पास करेगा भाई, वो इमेजिन कर लेना खुद, आपको होमवर्क देता हूँ मैं, ठीक है ना। तो इन थ्री डी स्पेस आप एक काम करो ना, थ्री डी स्पेस में तीन नोटबुक लो, तीन नोटबुक लो और तीनों को परपेंडिकुलर रखने की कोशिश करो एक दूसरे के, ठीक है ना। तो you will get X Y plane, Y Z plane और एक्स जेड प्लेन, ठीक है ना। So these are three mutually perpendicular planes, ठीक है। तो एक्स वाई, अगर मैं आई एक्स वाई की बात करूँ तो ये इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस कुछ नहीं है, इतना ही ध्यान में रखो कि it is I X Y बोले तो product of inertia about I Y Z और आई एक्स जेड, ठीक है ना। Product of inertia about I Y Z और आई एक्स जेड निकालना है तो आई एक्स वाई के बराबर आएगा, ठीक है ना। Similarly product of inertia about I X Y and I Y Z किसके बराबर आएगा, आई एक्स जेड के इक्वल आएगा, ठीक है ना। Similarly product of inertia about I X Y and I X Z किसके इक्वल आएगा, आई वाई जेड के बराबर आएगा, ठीक है ना। तो जो बाकी के दो प्लेन बच जाते हैं आपके, जो सबस्क्रिप्ट में लिखा है ना, जो सबस्क्रिप्ट में लिखा है, जैसे आई एक्स, आई एक्स वाई है तो आई एक्स वाई के सबस्क्रिप्ट में क्या लिखा है, एक्स वाई लिखा है, तो बाकी के कौन से दो प्लेन बचे आपके, वाई जेड बचा और एक्स जेड बचा, ठीक है ना। तो, आ, वाई जेड और एक्स जेड के अबाउट जो प्रोडक्ट ऑफ inertia होगा बॉडी का, वही आई एक्स वाई के अबाउट होगा, ठीक है ना। आई एक्स वाई के अबाउट नहीं होगा, उसको आई एक्स वाई से दिखाएँगे बेसिकली, वही आई एक्स वाई वाई के अबाउट नहीं होगा, गलत बोल दिया मैंने, ठीक है, उसी को आई एक्स वाई से डिनोट करेंगे बेसिकली। समझ में आ रही बात मेरी, ठीक है ना। तो आई एक्स वाई जो है it will be denoted in terms of I Y Z and I X Z के बीच में प्रोडक्ट ऑफ inertia, इन दो प्लेन का, आई मत लिखो, वाई जेड और एक्स जेड प्लेन के बीच में जो प्रोडक्ट ऑफ inertia होगा वो आई एक्स वाई होगा। सिमिलरली अगर आई वाई जेड की बात करूँ तो क्या होगा, एक्स वाई और एक्स जेड के बीच में जो प्रोडक्ट ऑफ inertia होगा that will be I Y Z, ठीक है ना। अब ये प्रोडक्ट ऑफ inertia असलियत में क्या है उसमें जाने की जरूरत नहीं है बेटा, ठीक है ना। जैसे moment of inertia about X axis, moment of inertia about Y axis और moment of inertia about Z axis, ये आपको पूरी तरीके से इमेजिन्ड होते हैं, ठीक है ना। पर आई एक्स वाई क्या है, आई वाई जेड क्या है, आई एक्स जेड क्या है, ठीक है ना, इसको इमेजिन करने के चक्कर में मत जाओ, ठीक है ना। It is, it will over complicate the things, ठीक है ना। It is not a part of your syllabus even, ठीक है ना। तो उस, इतनी चिंता नहीं करना है, ठीक है। तो थ्री और वो थ्री डायमेंशन में इमेजिन करवाओ ऐसे यूपीएससी बोलने वाला भी नहीं है, तो क्यों उतना हम करेंगे, ठीक है ना, उतना हम क्यों करेंगे फिर, ठीक है। तो moment of inertia क्या क्या होता है, diagonal elements of the matrix, जो मैट्रिक्स के डायगोनल एलिमेंट्स है I X X, I Y Y, I Z Z are called moments of inertia about X Y and Z axis respectively, ठीक है ना। नाउ आई एक्स एक्स किसके बराबर है भाई, इसके बराबर है, अभी अभी देखा था। अब आर आई किसके बराबर होता है, X I square plus Y square plus Z I square, ठीक है ना। आर किसके इक्वल होता है भाई, X I cap plus Y J cap, ठीक है ना, प्लस जेड के कैप के इक्वल होता है ना आपका पोजीशन वेक्टर, ठीक है। तो, अ, आर आई किसके इक्वल होगा, इसका मैग्नीट्यूड ले लेंगे, इसका जैसे ही मैग्नीट्यूड लोगे तो एक्स आई का स्क्वायर प्लस वाई आई का स्क्वायर प्लस जेड आई का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, फिर बोथ द साइड स्क्वायर लोगे तो ये आ जाएगा R I, R I square will be equal to this much, ठीक है ना। अब इतनी तो बुद्धि आपकी चलती ही होगी कि आर वेक्टर अगर X I cap plus Y J cap plus Z K cap है तो ऑब्वियसली are आई जो है X I square plus Y I square plus Z I square ही होगा आर आई का स्क्वायर, ठीक है ना। और इसमें से एक्स आई का स्क्वायर माइनस कर रहे हैं तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो आई एक्स एक्स किसके बराबर आया, इसके बराबर। सिमिलरली आई वाई वाई किसके बराबर आएगा, इसके बराबर, ठीक है ना। तो एक्स एक्स आता है तो वाई जेड आते हैं टर्म्स में, वाई वाई आता है तो एक्स और जेड आते हैं, और जेड जेड आता है तो एक्स और वाई आते हैं, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात? So this is the thing. Now products of inertia पे बात करते हैं थोड़ी सी, ठीक है। तो the six quantities I X Y I X Z फलाना जो भी है, ठीक है ना, there are totally nine, nine component होते हैं, उसमें से छह जो है प्रोडक्ट ऑफ inertia होते हैं और तीन जो है moment of inertia होते हैं, ठीक है ना। तो moment of inertia has basically moment of inertia tensor ऐसा बोलना चाहिए। Moment of inertia tensor has basically how many components? Moment of inertia tensor has basically nine components, ठीक है ना। और moment of inertia tensor के यदि नाइन कंपोनेंट्स होते हैं तो उसमें से छह क्या होते हैं, प्रोडक्ट ऑफ inertia होते हैं, और बाकी के तीन क्या होते हैं, moment of inertia होते हैं, ठीक है ना। तो moment of inertia tensor के छह कंपोनेंट प्रोडक्ट ऑफ inertia होते हैं और तीन कंपोनेंट moment of inertia होते हैं, ठीक है ना। और moment of inertia अलग चीज़ है बेटा और moment of inertia tensor अलग चीज़ है बेटा, दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक है ना। Moment of inertia tensor दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक moment of inertia और प्रोडक्ट ऑफ inertia, ठीक है ना। तो moment of inertia tensor and moment of inertia are both different things, ठीक है ना। The six quantities I X Y I X Z जो भी है, ये जितनी भी सिक्स क्वांटिटीज दिख रही है ना यहाँ पे, ये जो ऑफ डायगोनल वाली, ये डायगोनल को हटा दो, बाकी की जितनी भी सिक्स क्वांटिटीज दिख रही है, ठीक है ना, this are called as products of inertia, वही लिखा है, सिक्स क्वांटिटीज फलाना are known as products of inertia. Now, ठीक है ना, नाउ ये, ये, ये देखे, देखा है हमने, ठीक है ना, I X Y I Y X इसके बराबर था, ठीक है ना, I Y Z I Z Y इसके बराबर था, I X Z I Z X इसके बराबर था, देख चुके हैं ना भाई डिराइव करते समय। तो as inertia tensor has nine component in three D space, so it is a tensor of rank two, ठीक है ना। नाइन कंपोनेंट है थ्री डी स्पेस में तो टेंसर ऑफ रैंक टू है, ठीक है ना। जो आपके वेक्टर होते हैं वो टेंसर ऑफ रैंक क्या होते हैं, वेक्टर होते हैं टेंसर ऑफ रैंक वन, तो कितने कंपोनेंट होते हैं उनके, तीन कंपोनेंट होते हैं, ठीक है ना। स्केलर जो होते हैं आपके वो टेंसर ऑफ रैंक कितने होते हैं, जीरो होते हैं। तो how many components do they have, zero, उनका कोई कंपोनेंट होता ही नहीं, component is not defined for scalar basically, ठीक है ना। तो in this way you can imagine. तो since I X Y and I Y X are equal, so it is a symmetric tensor, ठीक है ना। I X Y Y X I I X Y I Y X के इक्वल है, ठीक है ना। I Y Z I Z Z Y के इक्वल है, ठीक है ना, ठीक है ना भाई। ये, ये कि ये चीज़ देख सकते हैं ना यहाँ पे, I X Y I Y X के इक्वल है, I Y Z I Z Y के इक्वल है, I Z X I Z X X Z के इक्वल है, ठीक है ना। तो डायगोनल के अबाउट, बेसिकली डायगोनल के अबाउट सिमेट्री दिख रही है ना तुमको, ठीक है ना। इस डायगोनल के अबाउट सिमेट्री दिख रही है बोथ द साइड, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक टेंसर कहा जाता है, ठीक है ना। So it is a symmetric tensor, ठीक है। Actually there is no need to put negative sign, ये वही लिखा है नोट के रूप में, ठीक है ना। Actually there is no need to put negative sign in defining the product of inertia. Product of inertia को डिफाइन करने के लिए जरूरी नहीं है कि निगेटिव साइन डालो, ठीक है ना। मैंने आपको पहले भी बताया था भाई, ये निगेटिव साइन जो यहाँ पे दिख रहे हैं ना आपको, ये क्यों, क्यों आए ये निगेटिव साइन, क्योंकि जब आप यहाँ डिराइव कर रहे थे, जब आप यहाँ डिराइव कर रहे थे तो माइनस साइन साथ में लेके यहाँ प्लस लाया था आपने, ठीक है ना। माइनस साइन को साथ में लेके यहाँ प्लस लाया था, इसमें माइनस साइन को इसके साथ मर्ज करके यहाँ प्लस लाया था। आप चाहते तो ये सब ही कर सकते थे कि यहाँ माइनस को माइनस ही रहने दिया, यहाँ इस, इस माइनस को इसके साथ में नहीं लिया और इसको माइनस ही रहने दिया, इस माइनस को इसके साथ नहीं लिया, इसको माइनस ही रहने दिया, तो उस केस में क्या आता है, यहाँ प्लस की जगह दोनों माइनस आते। समझ में आ रही ना बात मेरी, समझ में आ रही है? तो बेसिकली वही चीज़ लिखी हुई है, ठीक है ना। तो तुम्हारे, तुम्हारे मैथमेटिकल कैलकुलेशन पे डिपेंड करता है, तुम माइनस साइन साथ में लोगे तो ये माइनस के साथ आएगा, ठीक है ना, पहले ही डेरिवेशन के टाइम पे ही, ठीक है ना। ये डेरिवेशन के टाइम पे ही अगर तुम माइनस साइन साथ में लोगे या माइनस साइन साथ में लेके आई एक्स वाई लिखोगे तो आई एक्स वाई में माइनस आएगा, ठीक है ना। सिमिलरली ये माइनस साइन को यहाँ साथ में लेके आई एक्स जेड लिखोगे तो माइनस साइन साथ में आएगा, पर if you want minus sign को रहने दे सकते हो तो फिर यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा इंस्टेड ऑफ प्लस, यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा इंस्टेड ऑफ प्लस। समझ में आ रही ना बात मेरी? So this is the thing. The diagonal elements of the matrix I X X, I Y Y and I Z Z are called moments of inertia about X Y Z axis respectively, ठीक है ना। तो डायगोनल एलिमेंट्स जो है मैट्रिक्स के I X X, I Y Y और आई जेड जेड, ये क्या है, moment of inertia about X Y Z axis है, ठीक है ना। एंड प्रोडक्ट ऑफ inertia क्या है, ये तीन है, ठीक है ना। So I X Y, I Y X, Z equal, so it is symmetric. Actually there is no need to put negative sign in defining product of inertia. So equivalently we may write, ये भी लिख सकते हो, ये लिखो चाहे ये लिखो, एक ही बात है, ठीक है ना। माइनस साइन के साथ लिखो चाहे बिना लिखो, एक ही बात है, ठीक है ना। दिस थ्री टर्म्स, ठीक है। तो in fact product of inertia is defined with respect to a pair of orthogonal coordinate planes, ठीक है ना। ऑर्थोगोनल कोऑर्डिनेट प्लेन के रेस्पेक्ट में डिफाइंड होता है भाई। I X Y, I Y X जो है ये प्रोडक्ट ऑफ inertia है रिलेटिव वाई जेड और जेड एक्स के, ठीक है ना। देखो आपके जो एक्स वाई हो गए ना, एक्स वाई खप गए, तो बाकी के दो कौन से बचे, एक्स जेड बचे और वाई जेड बचे, ठीक है ना। तो एक्स वाई जब जब भी होगा सबस्क्रिप्ट में तो product of inertia Y Z और एक्स जेड के रेस्पेक्ट में होगा, ठीक है ना। आई वाई जेड और I Z Y जब जब भी इक्वल ये होगा सबस्क्रिप्ट में वाई जेड या जेड वाई होगा तो एक्स वाई और एक्स जेड के इक्वल होगा, ठीक है ना।
और जब एक्स जेड होगा तब एक्स वाई और वाई जेड के रिस्पेक्ट में होगा प्रोडक्ट ऑफ inertia, ठीक है ना। So these are basically three mutually perpendicular planes in three D axis, three D plane, ठीक है ना, थ्री डी स्पेस, सॉरी। तो थ्री डी स्पेस में थ्री म्यूचुअली परपेंडिकुलर जो प्लेन्स होते हैं उसमें से अगर एक प्लेन का सबस्क्रिप्ट यूज किया है तो बाकी के दो प्लेन के रेस्पेक्ट में प्रोडक्ट ऑफ inertia है वो, ठीक है ना। सो ये जो आई एक्स वाई है ये किसके रेस्पेक्ट में है, वाई जेड और एक्स जेड के इक्वल में है। Now Y Z and X Z are both perpendicular to X Y. Similarly Y Z जो है वो एक्स वाई और जेड एक्स के रेस्पेक्ट में है, तो वाई जेड जो है परपेंडिकुलर है किसके, एक्स वाई और एक्स जेड दोनों के परपेंडिकुलर है। सिमिलरली जेड एक्स जो है परपेंडिकुलर है एक्स वाई और वाई जेड के। समझ में आ रही है ना बात। So three mutually perpendicular planes का इस तरीके से है वो, ठीक है। In case of continuous mass distribution, अगर मास डिस्ट्रीब्यूशन कंटिन्यूअस है तो बताओ क्या आएगा भाई, ठीक है ना। Before moving to that you know this very well कि moment of inertia always positive होगा। Moment of inertia always positive क्यों होगा, क्योंकि एम आर स्क्वायर से दिया जाता है, ठीक है ना। एम आर स्क्वायर से दिया जाता है तो एम तो ऑलवेज पॉजिटिव ही रहेगा, आर स्क्वायर भी ऑलवेज पॉजिटिव ही रहेगा, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर तो डालोगे नहीं आर की वैल्यू, आर की वैल्यू कॉम्प्लेक्स नंबर डालोगे तब निगेटिव आ सकता था स्क्वायर, ठीक है ना। पर स्क्वायर तो ऑलवेज पॉजिटिव होता है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर निगेटिव होता है सिर्फ, पर यहाँ तो कॉम्प्लेक्स नंबर रह ही नहीं सकता R, because it is distance, distance can not be a complex quantity, ठीक है ना। तो अब एम आर स्क्वायर क्या आएगा, moment of inertia that's always positive आएगा, ठीक है ना। जबकि प्रोडक्ट ऑफ inertia जो है वो पॉजिटिव भी आ सकता है, निगेटिव भी आ सकता है और जीरो भी आ सकता है। समझ में आ रही ना बात मेरी। So this things you will have to remember, ठीक है ना, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ inertia में किसी भी क्वांटिटी का स्क्वायर नहीं है, तो, अ, स्वा-, स्वाभाविक सी बात है कि it will, it can be positive, negative और जीरो, ठीक है ना। पर moment of inertia always positive होगा, ठीक है, क्योंकि उसमें क्वांटिटी का स्क्वायर आ रहा है और मास से मल्टीप्लीकेशन है, तो मास तो पॉजिटिव है, क्वांटिटी का स्क्वायर भी पॉजिटिव है, ठीक है ना। सिर्फ दुनिया में याद रखो हर चीज का स्क्वायर पॉजिटिव होता है, सिर्फ आयोटा का स्क्वायर माइनस वन होता है, ठीक है ना। आयोटा और दूसरे कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर निगेटिव में आ सकता है, बाकी जितने भी आपके नंबर्स है, सादे नंबर्स, ठीक है ना, रियल नंबर जो डिस्टेंस नापने के लिए वगैरह यूज करते हैं, वो सारे नंबर्स का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही आएगा, सिर्फ आयोटा, आयोटा जैसी टर्म्स का जो है स्क्वायर माइनस वन आता है, ठीक है ना। तो in case of continuous mass distribution क्या होगा भाई, देखो कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के केस में क्या होगा, आपका आई एक्स वाई इससे दिया जाता है ना, तो समेशन को, अ, रिप्लेस करो इंटीग्रेशन से, एम आई को रिप्लेस करो डी एम से, ठीक है ना, एक्स आई वाई आई को एज it is रखो, ठीक है ना, और, अ, एक्स आई वाई आई भी नहीं आएगा, ठीक है ना, आयत पार्टिकल का कंसेप्ट ही नहीं है इंटीग्रेशन में, इंटीग्रेशन में डी एम मास एलिमेंट का कंसेप्ट है, ठीक है ना, इंटीग्रेशन में भाई डी एम मास एलिमेंट का कंसेप्ट है ना भाई, instead of M I discrete discrete particle में समेशन का कंसेप्ट आता है, डी एम मास एलिमेंट में इंटीग्रेशन का कंसेप्ट आता है। तो डी एम मास इंटीग्रेशन में अगर डी एम इंटीग्रे-, अ, इंटीग्रेशन का कंसेप्ट है, D M, D M differential mass है, तो एक्स और वाई जो कोऑर्डिनेट्स है वो भी, वो भी नहीं लिए जाएँगे, ठीक है ना।
एक्स और वाई जो कोऑर्डिनेट्स है वो भी किसी आयथ पार्टिकल के नहीं लिए जाएंगे, ठीक है ना, वो भी उस एलिमेंट के लिए जाएंगे, तो आई लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी सबस्क्रिप्ट, ठीक है ना, तो सबस्क्रिप्ट आई लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। So this summation can be change to integration, summation को इंटीग्रेशन में चेंज करोगे, एक्स और वाई एज इट इज, और, अ, आई हटा दोगे क्योंकि आयथ एलिमेंट, एलिमेंट को आयथ, आयथ जेथ नाम नहीं दिया जाता, ठीक है ना, element is a continuous thing, वो तो डिस्क्रीट पार्टिकल को आयथ जेथ वगैरह नाम देते हो, ठीक है ना। तो एक्स वाई डी एम आएगा इंटीग्रेशन, ठीक है ना। सिमिलरली वाई जेड किसके बराबर आएगा, integration Y Z D M के बराबर, ठीक है ना। और सिमिलरली ये किसके बराबर आएगा, integration Z x D M के बराबर, ठीक है ना। सो वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, आई एक्स वाई जो है integration X Y D M, Y Z जो है integration Y Z D M, I X Z जो है integration Z X D M, ठीक है ना। इस, दिस इज द थिंग, ठीक है, in case of continuous mass distribution. Now angular momentum of the body is, ठीक है ना, ये तो पिछले क्लासेस में ही ये तो निकाला है भाई, ये तो पिछले क्लास में निकाला, देखो फिर से पीछे जाके angular momentum of the body is निकालो, देखो कहाँ है, ठीक है ना, कहाँ मिलता है, ठीक है, ये तो मिल रहा है, ठीक है ना। Angular momentum of the body is like this, ठीक है ना। तो पिछले क्लासेस नहीं देखे तो देख सकते हैं, ठीक है ना, लिंक है नीचे, ठीक है। तो angular momentum of the body is like this, ठीक है ना। तो in case of continuous mass distribution angular momentum of the body तो इससे दिया गया। In case of continuous mass distribution, continuous mass distribution के केस में क्या होगा भाई, देखो कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के केस में जो एम आई है वो डी एम बन जाएगा, ठीक है ना। आई वाले सबस्क्रिप्ट हट जाएंगे कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन में, क्योंकि कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन में डिस्क्रीट की तरह सगे सगे पार्टिकल नहीं होते, डी एम मास एलिमेंट होता है, और डी एम मास एलिमेंट को नंबरिंग नहीं दी जाती, आई, आई मास एलिमेंट है, जे मास एलिमेंट है, ऐसा नहीं दिया जाता। आई पार्टिकल जे पार्टिकल बोला जाता है, पर मास एलिमेंट डी एम ही होता है, आई जे के नहीं होता, ठीक है ना। तो आई सबस्क्रिप्ट को हटा दो इसमें से और समेशन को इंटीग्रेशन कर दो और एम को डी एम कर दो, ठीक है ना। तो आपका जो है ये बन जाएगा कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला, ठीक है ना। तो दिस इज द थिंग। अब यहाँ पे कुछ बच्चे बोलते हैं कि डी, आर को क्यों नहीं किया, आर को डी आर क्यों नहीं किया, एम को ही डी एम क्यों किया, ठीक है ना। तो बहुत सरल जवाब है भाई, आर तो आपका एक, एक मास एलिमेंट के लिए आर तो सेम ही रहेगा ना भाई, ठीक है ना। एक मास एलिमेंट डी एम के लिए आर तो सेम ही रहने वाला है, तो आर को डी, डी आर क्यों करेंगे, ठीक है ना। तो डी एम ही होएगा वो, ठीक है ना। समझ में आ रही बात, लॉजिक लगाओगे तो डी एम ही होएगा, डी आर नहीं होने वाला, ठीक है ना। तो दिस इज द थिंग। और फिर डी एम जो है, ये डी एम जो है ये आपका समझो ये कंटिन्यूस बॉडी है और यहाँ का मा-, थो-, छोटा सा आपने डी एम एलिमेंट तोड़ा है, ठीक है ना। तो D M mass is equal to density, density into volume, यानी कि क्या होता है, मास होता है, ठीक है ना। Mass is equal to density into volume होता है, ठीक है ना। तो डी एम किसके बराबर हो जाएगा आपका, density rho multiplied by volume D V के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो मास किसके बराबर होगा, D M into is equal to rho D V के बराबर, ठीक है ना। तो डी एम की जगह पे डाल दोगे रो डी वी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो टर्म है ये एज इट इज़ रहेगी और डी एम के जगह पे रो डी वी आ जाएगा। क्यों डी रो डी वी आ जाएगा? क्योंकि density for such a small, uh, differential mass element, ठीक है ना। अभी यहाँ पे समझ लो रो डी वी क्यों आया है, ठीक है ना। अभी इसको समझ ही लो आप लोग, ठीक है ना। कुछ बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं, ठीक है। देखो D M is equal to rho D V क्यों आया, ठीक है। आपको पता है कि mass is equal to density into volume होता है करके, ठीक है ना। अब यहाँ पे बोथ द साइड डिफरेंशियल लो तो डी एम आएगा, डी रो इंटू वी आएगा, ठीक है ना। अब आपने डिफरेंशियल मास एलिमेंट को इतना छोटा लिया है कि मान लो ये आपकी बॉडी है और आपने इतना सा मास एलिमेंट मान लो ये इतना छोटा है कि जिसकी कोई हद नहीं, ठीक है ना, बहुत ही छोटा है समझो, ठीक है ना। इतना छोटा है कि ऐसे छोटे छोटे particle ten to the power fourteen ऐसे छोटे छोटे पार्टिकल मिलके समझो ये बॉडी बनी है, ठीक है ना, ऐसा मान लो अभी के लिए, ठीक है। टेन टू द पावर फोर्टीन ऐसे एलिमेंट्स मिलके ये पूरी बॉडी बनी है, ऐसा मान लो, ठीक है। तो क्या तुमको लगता है कि इतने छोटे से मा-, मास एलिमेंट के लिए डेंसिटी अलग होगी? मान लो यहाँ पे हर पॉइंट, बॉडी के हर पॉइंट पे डेंसिटी अलग अलग है मान लो, ठीक है ना, यूनिफॉर्म डेंसिटी वाला नहीं है मान लो तुम्हारा ये ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। तो तुम्हारा, तुमको क्या लगता है ये छोटे से डीएम मास एलिमेंट के लिए जिसका वॉल्यूम डीवी है, इतने छोटे से आता ऑलमोस्ट पॉइंट के बराबर है ना, तो ऑलमोस्ट पॉइंट के बराबर है तो इतने से पार्ट के लिए तुम्हारा रो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ठीक है ना। तो पूरे बॉडी के लिए कांस्टेंट ना हो भले, लेकिन इतने से पॉइंट के लिए रो कांस्टेंट रहेगा, तो रो डीवी आ जाएगा, रो बाहर आ जाएगा डिफरेंशियल से, ठीक है ना। तो यहाँ पे रो डीवी लिख दिया डीएम के जगह पे, ठीक है ना। तो ये रो डीवी लिखने पे, डीएम की जगह पे रो डीवी लिखने पे ये आया, ठीक है ना। और ये वाला जो टर्म दिख रहा है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, ये एज इट इज रहा, ठीक है ना। ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर का term this remained as it is, ठीक है ना। So this is the, uh, expression for angular momentum of the body, ठीक है ना। ये है एक्सप्रेशन एंगुलर मोमेंटम बॉडी का, ठीक है। सो आई होप कि this class was productive for you. Thank you very much. जय हिंद। और टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो।